T20 World Cup 2022, Rohit से मिलने के लिए सुरक्षा घेरा तोड़ना Fan को पड़ा महंगा, जुर्माने के तौर पर देने होंगे इतने लाख रुपए। T20 World Cup 2022 match के बीच Rohit Sharma के छोटे Fan को अपने हीरे मिलना काफी भारी पड़ गया है। Rohit के नन्हे Fan को उसकी इस हरकत के लिए लाखों का जुर्माना चुकाना होगा। Team India ने आज Zimbabwe के खिलाफ सुपर माइनस बारह का आखिरी match खेला। इस match में भारतीय टीम ने इकहत्तर रनों से बड़ी जीत हासिल की। यह match Melbourne cricket ground में खेला गया था। इस match के बाद ये भी साफ हो गया कि 10 नवंबर गुरुवार को भारतीय टीम इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल match खेलेगी। Zimbabwe के खिलाफ खेले गए match में एक ऐसा वाकया पेश आया जिसने सबको हैरान कर दिया। दरअसल एक बच्चा match के बीच में rohit Sharma से मिलने के लिए ग्राउंड पर घुस आया। बच्चे की इस हरकत पर उसके ऊपर लाखों रुपए का जुर्माना लगा दिया गया। बच्चे पर लगा करीब छह लाख का जुर्माना। बताया जा रहा है कि बच्चा Rohit Sharma का Fan था। बच्चे ने Rohit Sharma ने मिलने के लिए ग्राउंड का सुरक्षा घेरा तोड़ दिया और सीधा match के बीच ग्राउंड पर आ गया। हालांकि बच्चा Rohit Sharma से match के चलते अच्छी तरह से नहीं मिल पाया। बच्चे के लिए सुरक्षा घेरा पार करना बड़ी समस्या बन गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बच्चे पर उसकी इस हरकत के लिए करीब ग्यारह हजार पचानवे डॉलर करीब छह दशमलव पाँच शून्य लाख का जुर्माना लगाया गया है। ये भी बताया गया कि जुर्माने की रकम को ग्राउंड के बड़े स्कोर बोर्ड पर भी दिखाया गया था। वायरल हुआ video. बच्चे का यह video सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वायरल हो रहे इस video में साफ देखा जा सकता है कि Rohit Sharma ने मिलने के बाद बच्चा भावुक हो गया। video में देखा जा सकता है कि बच्चे की आंखों में आंसू आ गए थे। video में ये भी साफ दिखाई दे रहा है कि जैसे ही सुरक्षाकर्मी बच्चे को पकड़कर बाहर ले जाने लगते हैं, तब Rohit Sharma सुरक्षाकर्मियों से कुछ कहते हुए दिखाई देते हैं।